मेरी जो भी सिस्टर्स लोग है के जन लोग ये तक में एडमिसन करा करके साधी करवा दिये उनका आज से दस साल पहले या छेतर पून रुप से उगरवाद से जल रहा था उगरवाद से ग्रसित था लातेहर के मनिका विधान सभा में जहां आजादी से बाद इतने सालों तक कोई डिग्री कॉलेज नहीं था वहाँ पर 2014 के बाद डिग्री कॉलेज बना है और बच्चियां पढ़ रहे हैं उनसे भी बात करेंगे कि कौन कौन से सब्जेक्स पढ़ते हैं क्या क्या फैसिलिटीज है यहाँ पर अब जो डिग्री कॉलेज बना है बच्चे पढ़ रहे हैं उसके बड़े में क्या हो लोगे कितना जरूरी है पढ़ना बहुत जरूरी है पढ़ाय करना और यह डिग्री कॉलेज बन गया है पास भी जादा दूर नहीं है डिग्री कॉलेज जाने से क्या फायदा होगा? क्योंकि मेरी पेरेंस लोग जदा पैसा नहीं लगा पाते हैं इससे लिए है कि इतना लोग जागरुक हैं सकते हैं अश्कुल पहले उतना पेरिंट्स नी भिज डेते हैं मेरे घर के साधी करवादी उनका पढ़ाई करते थे लड़कियां पहले यही खास इंटर तक मेरे कोडिंग तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये योजना तो सही है इसको मतलब हम कितना नजदिकी से हम जा कि इसके उपर काम कर रहे हैं जैसे कि पहले बेटियों को पढ़ने के लिए है आप पर कितना बड़ा प्रभाव पढ़ता है इससे हमारा मोनोबल घट जाता है बार बार त्यारी करके फिर पैरेंट्स भी बोलते हैं घर में कि क्या हो रहा है तुम इतना त्यारी कर रहे है इतना पैसा भी खर्च कर रहे तुमारे पीछे कुछ हो नहीं रहा है हमारे जो स्टेट के जो मारे मुख्य मंत्री उनको भी ध्यान देना चाहिए कि बच्चों के साथ ये ना इंसाफी ना हो बच्चे बहुत ही लगन से मेहनत करते हैं और एक्जाम देते हैं उनके पीछे पैरेंट्स का बहुत ही युगदान होता है किनी किनी का तो ये अपना खेद पारी दाओ पर लगा कर बच्चे ये सब की त्यारी करने में लगे होते हैं फिर भी पेपर लीख हो जाता है अगर एजुकेशन पॉइंट फूसे देखें तो कितना सुधार आया है पिछले दस सालों में जहां तक लाते हार का परिप्रेक्ष है आज से दस साल पहले या छ खेत्र पून रूप से उग्रवाद से जल रहा था उग्रवाद से ग्रसित था डालटेंगंज से राची या यह कहें राची से डालटेंगंज 165 किलोमेटर का डिस्टेंस है और इस एक लंबे डिस्टेंस में अभी तक एक भी डिगरी कॉलेज नहीं खुला हुआ था यह डिगरी कॉलेज है जो कि डिगरी कॉलेज मनिका फुला 2018 से यहां उच सिक्षा में एक बेहतर सिक्षा का अलग छात्रों को दिया जा रहा है प्रधान मंत्री बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात भी करते हैं अब लड़किया पढ़ने लग गई हैं रोड कनेक्टिविटी भी अच्छी है तो दूर दूर से पढ़ने के लिए पर आ रहे हैं तो स्पेसिफिकली ट्राइबल बच्चियां तो क्या हो पढ़ने के कभी सोचा होगा कि पढ़ने जाएं दूर अंद्र का पहले जो नक्सल गतिविदी थी उस पर इस्तितियों में यहां पढ़ाई लिखाई बड़ा मुस्किल था लेकिन आठारा पंदरा अठारा के बाद आज के डेट में नक्सल गतिविदी फ्ला कम हो चुका है कम क्या समा आठी वो चुका है लगभग और इस इस्तिति में पढ़ाई लिखाई बड़ा सुचारू रूप से यहां चल रहा है पेपर लिख के समस्या बहुत जादा आ रही है चारखन जेमें दोर्मेंट पर या रोप बार बार लगते आ रहा है कि पेपर लिख हो गया या फिर बेर गारजियन को भी काफी कठिनाईया होती है और छात्र काफी मायूस हो जाते हैं उससे काफी नराजगी है छात्रों को कि पेपर लिख हमेसा हो जाती है और हम अपने सफलता को प्राप्त नहीं कर पाते हैं